कि ये घड़ी जल से जल निकल जाए वे इस दुख से जल से जल बाहर निकल पाएं एक बर गहरी सांस लीजिए और रिलाइक्स पर फिर से गहरी सांस और रिलाइक्स इस पूरे ब्रह्मान की कलतना कीजिए पूरी दुनिया पूरी दुनिया की कलतना कीजिए ये संसार बनाया है इश्वर ने पेड पौधे पक्षी पहाड नदिया जंगल पशुपक्षी इस सब उसकी बनाई स्रिष्टी है आप एक गलोब की कलतना कीजिए एक पूरा गलोब को अपने मस्तिक्ष में कलतना कीजिए उस गलोब की कलतना कीजिए इस सुन्दर स्रिष्टी के लिए आप उस परमपिता परमात्मा को धन्यवाद कीजिए एक गहरी सांस लीजिए और रिलाक्स एक बार फिर से गहरी सांस लीजिए रिलाक्स विश्व में शान्ती रहे लोगों में सद्भावना रहे मेल जोल के साथ लोग रहे आपस में भाई चारा हो इस दुन्या से दर्द, दुख, डर सब निकल जाए लोगों की शान्ती के लिए एक बार गहरी सांस लीजिए पूरे शरीर के लिए न केवल अपने लंग्स के लिए पूरे शरीर के लिए रिलाक्स एक बार फिर से गहरी सांस रिलाक्स ब्रेथ कनेक मेडिटिशन हम कर रहे हैं अब मैं गहरी 20 से 1 तक काउंट करूँगी आप अपना ध्यान अपने स्वास पे केंजित कीजिएगा एक आने तक तब आप धीरे धीरे अपने हाथ पेरों को हिलाईएगा गहरी सांस बीस उननेस अथारा सत्रा सोला पंद्रा चौदा तेरा बारा ग्यारा ग्यारा दस नौ आट साथ साथ चे पाच चार ती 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 दो एक धीरे धीरे अपने हाथों की पैरों की उंग्लियों को हिलाईए जो लेटे हुए है एक बार अपनी बॉड़ी को स्ट्रेच कर लीजिये बैठे हुए अपनी हत्येलियों को रब कीजिये आखो पे लगाईए लेटे हुए दाई करवट दीरे से लीजिये दाई तरफ एक तरफ करवट लेके धीरे से हाथ टेकते हुए उठ जाएए कैसा महसूस कर रहे हैं आप अभी ऐसा रोज प्रति दिन आप महसूस कर सकते हैं अगर सुबह थोड़ा जल्दी उठें थोड़ा लाफ्टर मेडिटेशन करें थोड़ा ब्रीधिंग करें एक दो एक्सराइज करें थोड़ा मेडिटेशन करें कल हमने आपको बेसिक्स बताये